चलिए शुरू करते हैं आज का करंट अफेयर। आज 29 मार्च है और जिन्होंने भी सब्सक्राइब किया है प्लीज़ अपना नाम कमेंट बॉक्स में लगा दें। चलिए शुरू करते हैं। पहला है पैरोल। ये चर्चा में इसलिए है कि high court sorry supreme court ने कहा है कि पैरोल की जो अवधि होती है वो जो उनकी वास्तविक सजा के अवधि के हिस्से के रूप में नहीं गिना जा सकता। जो पैरोल पे उनको छुट्टी दी जाती है, कैदी लोग बाहर आते हैं, तो उनकी जो सजा होती है उसमें ये जोड़ा नहीं जाएगा कि दस दिन की छुट्टी मिली फिर वो दस दिन आपकी सजा कम हो गई, ऐसा नहीं है। यह एक कैदी का सजा के निलंबन के साथ रिहा करने की व्यवस्था है। इसमें कैदी की रिहाई सशर्त होती है और आमतौर पर कैदी के व्यवहार पर निर्भर करती है। अगर कोर्ट को या प्रशासन को लगता है कि इस कैदी के छूटने से जनधन की हानि हो सकती है तो वो उसको पैरोल नहीं दे देंगे। पैरोल अधिकार नहीं है, यह कैदी को विशिष्ट परिस्थितियों परिस्थितियों में दिया जाता है, जैसे शादी विवाह, किसी की मृत्यु हो जाती है इत्यादि में दिया जाता है। तो ये अधिकार नहीं है, ये क्वेश्चन एक बार पूछा जा चुका है। पैरोल की तरह है एक फर्लो, थोड़े दिन का अवकाश। जो फर्लो होता है ये लंबी अवधि के कारा कारावास के मामले में दिया जाता है। मतलब जिसको आजीवन कारावास हुआ, बीस साल की सजा हुई, तीस साल की सजा हुई, उन लोग को फर्लो दी जाती है। एक कैदी को फर्लो की अवधि उसकी सजा की छूट के रूप में माना जाता है। जैसे दस दिन का या पाँच दिन का उसको फर्लो मिला तो उसकी सजा में जोड़ता चला जाएगा कि इतने दिन सजा पूरी हो गई, ये नहीं कि पाँच दिन का उसको अलग से भुगतना पड़ेगा। लेकिन पैरोल में ऐसा नहीं था, पैरोल में तो भुगतना पड़ता था। फर्लो कैदी का अधिकार होता है और उसे समय समय पर प्रदान किया जाता है। कभी कभी यह बिना किसी कारण के उसके परिवार के साथ संपर्क बनाए रखने एवं लंबी सजा के नकारात्मक परिणामों को कम करने के आधार पर भी प्रदान किया जाता है। पैरोल और फर्लो वर्ष 1894 के कारागार अधिनियम के अंतर्गत आते हैं। अर्थ आवर, एक घंटे के लिए गैर आवश्यक विद्युत लाइट्स बंद करने हेतु प्रोत्साहित करने के लिए आयोजित किया जाता है। कंपलसरी नहीं है, बस कहा जाता है। Earth hour world wide fund for nature WWF की वार्षिक पहल है। इसकी शुरुआत 2007 में हुई थी। कब मनाया जाता है? मार्च लास्ट सैटरडे साढ़े आठ से साढ़े नौ बजे तक जितने भी फालतू के लाइट्स हैं उसको बंद किया जाए। और इस साल की जो थीम थी वो हमारे ग्रह में निवेश, इन्वेस्ट इन आवर प्लेनेट। होता क्या है ये WWF? विश्व वन जीव कोष का जो मुख्यालय है वो ग्लैंड स्विट्जरलैंड में है। इसकी और भी पहले TX2 2022 तक विश्व के जंगली बाघों को दुगना करने की वैश्विक प्रतिबद्धता। TRAFFIC WWF I U I U C N का एक कार्यक्रम है और लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट, ये है WWF। भूचुंबकीय तूफान। भूचुंबकीय तूफान सौर उत्सर्जन के कारण पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र के व्यवधान को संदर्भित करता है। एक्चुअल में करंट में ये नहीं है, करंट में ये है कि एक संस्था है, उसने ये बताया है कि अभी-अभी हाल ही में चुंबकीय तूफान पृथ्वी से टकराई है। उसकी जो तीव्रता थी वो जी फोर थी। तो exam में वो तो पूछेगा नहीं, exam में तो यही पूछेगा होता क्या है, कैसे होता है, कौन सी संस्था है, मापन क्या है। इस वजह से थोड़ा इसको डिस्क्राइब करना जरूरी है। Short note. Coronal mass, mass ejection CME या उच्च गति वाली सौर पवन पृथ्वी ग्रह पर आते ही मैग्नेटोस्फीयर से टकरा जाती है। जो पृथ्वी का मैग्नेटोस्फीयर है, चुंबकीय क्षेत्र वाला, उसे टकराती है। पृथ्वी का मैग, मैग, मैग्नेटोस्फीयर इसके चुंबकीय क्षेत्र द्वारा निर्मित है और ये समानतर सूर्य द्वारा उत्सर्जित कणों से हमारी रक्षा करता है। जो हानिकारक कण है उनसे भी ये हमारी रक्षा करता है।
अब जानते हैं कोरोनल मास इजेक्शन। उच्च गति वाली सौर धारा जब पृथ्वी पर आती है तो पृथ्वी के मैग्नेटोस्फीयर में प्रवेश करती है। नतीजतन अधिक ऊर्जावान सौर पवन के कारण जो कण नीचे प्रभावित हो सकते हैं। मतलब इस मैग्नेटोस्फीयर को पार करके भी जो सौर पवन है, जो जिसमें अधिक ऊर्जा होती है, वो पार करके अंदर तक आ सकते हैं और ध्रुवों के ऊपर हमारे वातावरण से टकरा सकते हैं, जिसके कारण एरोरा वाली घटना होती है। और इसको भी अधिक कर सकते हैं। और ये भी हो सकता है कि जहाँ एरोरा न दिखाई दो वहाँ भी ये दिखाई देना शुरू हो जाता है। तो भू-चुंबकीय तूफान के जो पैमाने होते हैं, स्केल, वो जी वन से लेके जी फाइव तक है। जी वन सबसे कम, जी फाइव सबसे हार्ड। जीवन को प्रभावित करने वाला, जीवन मतलब लाइफ, लाइफ को प्रभावित करने वाला जो स्केल है वो जी फाइव है। और ये जो जी वन है, कैपिटल जी और वन, ये सबसे कम है। अब आते हैं ये जो न्यूज आई थी वो क्यों आई थी। राष्ट्रीय महासागरीय और वायुमंडलीय प्रशासन एन ओ ए ए पूछेगा ये कहाँ पे है, तो संयुक्त राज्य अमेरिका के वाणिज्यिक विभाग के भीतर एक वैज्ञानिक और नियामक एजेंसी है जो मौसम की भविष्यवाणी करती है, समुद्र और वायुमंडलीय स्थितियों की निगरानी करती है, समुद्रों का चार्ट बनाती है, गहरे समुद्र की खोज, मगरी मछली पकड़ना इत्यादि सारा काम करती है। इसी ने ये बताया कि हाल ही में पृथ्वी पे सौर तूफान टकराया था। मुख्यालय अमेरिका मैरीलैंड में है। जैव ईंधन चर्चा में इसलिए है कि इसके निर्यात के लिए जो भी प्रतिबंध लगाए गए थे उसमें अब छूट दी जाएगी। होता क्या है, जो हाइड्रोकार्बन ईंधन जो कम समय में कार्बनिक पदार्थ से उत्पन्न होता है। जैव ईंधन किससे बनता है? कार्बनिक पदार्थ से। जैव ईंधन पहली पीढ़ी कौन सी है? पारंपरिक तकनीक का प्रयोग करके, उपयोग करके चीनी, स्टार्च, तेल, पशु वसा इससे बनाए जाते हैं, जैसे बायो अल्कोहल, वनस्पति तेल, बायोईथर, बायोगैस। ये पहली पीढ़ी। दूसरी पीढ़ी गैर खाद्य फसल जो खाने योग्य नहीं है या फिर कुछ खाद्य फसल के कुछ हिस्से जैसे तने, भूसी, लकड़ी, छिलके, फलों के छिलके, इस सबसे बनता है, वो दूसरी पीढ़ी के होते हैं जैसे सेलुलोज, इथेनॉल और बायोडीजल। ये तीसरी पीढ़ी शैवाल जैसे सूक्ष्म जीवों से उत्पन्न होते हैं और उदाहरण के लिए बुटेनॉल। चौथी पीढ़ी जैव ईंधन उन्नत जैव ईंधन है जो अनुवांशिक रूप से संशोधित शैवाल बायोमास और उन्नत रूपांतरण तकनीकों का उपयोग करके उत्पादित किया जाता है, जैसे पायरोलिसिस इत्यादि। अंतर्राष्ट्रीय शून्य अपशिष्ट दिवस मनाया कब जाता है? 30 मार्च 2023 को, मतलब 30 मार्च को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय शून्य अपशिष्ट दिवस 2023 का जो विषय है, कचरे को कम करने और उसके प्रबंधन के लिए टिकाऊ और पर्यावरणीय रूप से मजबूत प्रथाओं को प्राप्त करना। कुल मिला के ये साफ सफाई होगी। तीन चार दिन का कार्यक्रम भी इसके लिए हो रहा है दिल्ली में। नोट करने की जरूरत नहीं है, इसका PDF आपको website पे मिल जाएगा। और कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। डिस्क्रिप्शन में भी स्टोरी जरूर देख लीजिएगा। तब तक के लिए लाइक, सब्सक्राइब और शेयर। धन्यवाद।